चलिए सबसे पहले बात करते हैं, जैसे मैंने आपको एक सुबह शॉर्ट वीडियो में बता दिया था पहले ही कि NIMCET की फॉर्म फिलिंग डेट एक्सटेंड हुई है, ना कि एग्जाम डेट। तो जब मैंने ये मैसेज दिया तो कुछ बच्चों का मैसेज भी आया कि सर क्या एग्जाम डेट भी चेंज हो गई है या करेक्शन विंडो का क्या होगा। तो पहले पांच मिनट में आपसे NIMCET exam date को लेके बात कर लूं, आपके डॉक्यूमेंट्स को लेके बात कर लूं, आपके जो क्वेश्चन है उसको लेके बात कर लूं, फिर हम अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों ने देखा होगा NIMCET 23 की जो फॉर्म फिलिंग डेट है वो एक्सटेंडेड होकर सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल हो गई है, यानी वन वीक के लिए बढ़ा दी गई है। ये क्यों बढ़ाई है, इसका रीजन समझिए। इसको बढ़ाने का सबसे बड़ा रीजन जो है वो ये है कि कई बच्चों की फी सबमिट नहीं हो पा रही थी। जब जब जिन बच्चों ने मुझे फी को लेके मैंने मैसेज किया, मैंने एक ही बात बोली थी, आप एनआईटी जमशेदपुर को मेल कर दो और अगर आपकी फी जमा नहीं हो पा रही तो पक्की बात है कि वो आपको डेट बढ़ा देंगे। या तो कुछ बच्चों ने फी पे कर दी पर उसके बाद भी उनका पेंडिंग शो कर रहा है, ये दूसरी कैटेगरी थी। तीसरी कैटेगरी थी कि कुछ बच्चे ओबीसी के सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट बनने के लिए रुके थे और अभी तक करा नहीं था और नौ दस तारीख को उनकी फी पे नहीं हो पाई। ऐसे कुछ इशू थे। तो सबसे अच्छी बात है कि अब आपके पास सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल डेट है। पर मैं एक बात फिर भी बोलूंगा कि कई चीजों में आप लोग, मैं समझ नहीं पाता कि कैसे करते हैं। कुछ लोगों के पास अपने आईडी प्रूफ नहीं थे। आईडी प्रूफ में उन्होंने बोला था आपसे वोटर आईडी या फिर पैन कार्ड या फिर बैंक पासबुक। कैसे, मतलब आप बच्चे बेटा पढ़ाई कर रहे हो, एक महीना हो गया, आप लोगों ने ये दो तीन चीजों को भी ध्यान नहीं दिया। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए कि आपका आइडेंटिफिकेशन नंबर क्या होता है, जैसे आपका वो कार्ड में दिया हुआ है, जो आपका वोटर आईडी है उसमें दिया होता है। तो ये कुछ इशू थे। तो भी अभी आपके पास सबसे पहली बात कि सिक्सटीन अप्रैल तक के लिए टाइम हो गया। अभी साइट नहीं खुलेगी, केवल आपको लिंक दिख रहा होगा, उसके अलावा बाकी चीजें बाद में मिल जाएंगी। मैं ऑलरेडी आपको सुबह बता ही चुका था। अब आप लोगों से बोलूंगा, कुछ बच्चे फॉर्म जमा कर चुके हैं और वेट कर रहे हैं कि करेक्शन विंडो कब ओपन होगी, जबकि जिस दिन NIMCET का फॉर्म आया था मैंने बोला था कि आप फॉर्म भरते समय ध्यान रखिए जिससे कोई मिस्टेक ना हो। फिर भी सोचिए कि फॉर्म भरते ही चीजें भूले और अब वो करेक्शन विंडो का वेट कर रहे हैं। करेक्शन विंडो का मतलब होता है जब एक बार फॉर्म भरने की प्रक्रिया पूरी हो जाए उसके बाद वो देखते हैं कि किसकी चीज में क्या कंप्लीट नहीं है या कंप्लीट है और फिर किसको क्या चीज करनी है। तो आप लोग याद रखिए जब फॉर्म पूरे जमा हो जाएंगे उसके दो दिन बाद करेक्शन विंडो ओपन होगी। अभी वैसे उन्होंने ये डिटेल नहीं दी है, पर करेक्शन विंडो में क्या-क्या चीजें एडिट कर सकते हो ये अभी थोड़ा सा आप मान के चलिए कि जब वो ओपन करेंगे जब ही पता चलेगा। पर करेक्शन विंडो में जो जो चीजें ओपन होंगी उनको आप चेंज कर सकते हैं, एक बात। दूसरी बात, फॉर्म रिजेक्ट किसी भी कंडीशन में नहीं होता, परेशान ना हो। अगर आपने मान लो ईडब्ल्यूएस या आपने ओबीसी का सर्टिफिकेट पुराना लगा दिया या सपोज स्टेट का लगा दिया और उन्होंने ये माना कि ये सर्टिफिकेट इनवैलिड है मान लीजिए, तो फॉर्म कैंसिल नहीं होगा, बल्कि आपको as a general candidate consider किया जाएगा। पर नॉर्मली जब आप ये सर्टिफिकेट लगाते हैं और अगर उनको लगता है ये ठीक नहीं है तो करेक्शन विंडो में आपसे वो करेक्टेड मांगेंगे। तो कुछ बच्चों ने मुझे पूछा था कि सर हमारे पास अभी स्टेट का नहीं आया, दो तीन दिन में आ जाएगा तो क्या करेंगे? तो मैं आपको अब ये सलाह दे सकता हूं कि अगर आपके पास जो है वो लगा दीजिए, पुराना है तो भी लगा दीजिए, पर आप लगाएंगे नहीं। कुछ बच्चों ने मुझे बोला सर अभी हम जनरल का भर दें और जब करेक्शन विंडो ओपन होगी क्या उस समय ईडब्ल्यूएस या ओबीसी लगा सकते हैं? ये डिपेंड करेगा ऑप्शन ओपन होने पर, यानी जो ऑप्शन ओपन होंगे ये बात उस पर डिपेंड करेगी। मैं इसके लिए अभी से आपको कुछ बोल नहीं सकता। नॉर्मली इस तरह का चेंजेस नहीं होता, फिर भी अगर उन्होंने करेक्शन विंडो में ओपन किया तो पता चल जाएगा, अदरवाइज नहीं पता चलेगा। तो आप लोग इस बात का ध्यान रखिएगा। तो करेक्शन विंडो जब ओपन होगी जब पता चल जाएगा। फिलहाल में हमारे पास इतना है जिसके लिए मैंने आपको मॉर्निंग में बताया था कि 16 अप्रैल तक का टाइम है, और जो बच्चों ने अभी भी फॉर्म फिल नहीं किया, अब बोलूंगा बिल्कुल ध्यान से करिए, सही फिल करिए, कोई मिस्टेक मत करिए। अभी भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अपने सारे डॉक्यूमेंट सही लगाइए। फाइनल ईयर अपेयरिंग स्टूडेंट को कुछ भी नहीं लगाना, केवल अपेयरिंग लिखना है, अपेयरिंग सर्टिफिकेट भी हटा दिया। अगर फाइनल ईयर कंप्लीटेड है तो फाइनल ईयर की ही केवल मार्कशीट लगानी है। इसके अलावा डॉक्यूमेंट जब आप लगाएं तो आपको क्या करना है, आप उन डॉक्यूमेंट्स की पहले जेरोक्स कराएं और उसके बाद उस पर अपना साइन करें, जिसे सेल्फ अटेस्ट बोलते हैं, और उसके बाद अपलोड करें। कुछ बच्चों ने बिना सेल्फ अटेस्ट करे फॉर्म जमा कर दिया है, पर उससे कोई फॉर्म आपका रिजेक्ट नहीं होगा, इसलिए उस बात को लेके भी पैनिक नहीं होने की जरूरत है। तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बताई। अब आप लोग ध्यान रखिएगा।